डिजीज के लिए ना कोई अमीर है ना गरीब है, ना कोई बड़ा ना कोई छोटा। बीमारी धर्म का भेदभाव नहीं करती। दुनिया के इतिहास में मानव ही एक ऐसा जीव है जो दूसरे जीव का दूध पीता है और मानव ही एक ऐसा जीव है जो जीवन भर दूध पीता है। नेचर ने हमारे शरीर को कुछ इस तरह डिजाइन किया है कि पहले कुछ वर्षों तक ही हमें दूध की आवश्यकता होती है और वो भी माँ के दूध की। चारों तरफ खाने पीने के सामान है, pizza, burger, French fries, chips, cold drink, pastries, cake. आइए जान लेते हैं फास्ट फूड का ये सच। पहली कहानी का शीर्षक है ब्रेन में घोटाला। इस कहानी का हीरो है सुजुकी ब्रदर्स। बात है सन उन्नीस सौ आठ की, जब जापान के सुजुकी ब्रदर्स एक चाइनीज रेस्टोरेंट चलाते थे। अक्सर रेस्टोरेंट के एक कोने में बैठकर रेस्टोरेंट में आए ग्राहक के बिहेवियर को नोटिस किया करते थे। उन्होंने देखा कि जैसे ही ग्राहक का पेट भर जाता वह और खाना ऑर्डर नहीं करते। उनके दिमाग में एक बात आई, अगर रेस्टोरेंट में आए कस्टमर्स का पेट कभी भी ना भरे तो कस्टमर और खाना ऑर्डर करेंगे और उससे रेस्टोरेंट का प्रॉफिट बढ़ जाएगा। हमें समझना होगा, जब भी हमें भूख लगती है तब ब्रेन से सिग्नल पेट तक पहुंचता है और हमें भूख का एहसास पेट पर होता है। आप इमेजिन कीजिए कि आपके ब्रेन में ट्रैफिक सिग्नल की तरह लाइट है और जब ब्रेन देखता है कि बॉडी को एनर्जी की आवश्यकता है तो ग्रीन लाइट यानी कि स्टार्ट हार्मोन ग्रेलिन ऑन कर देता है और हमें पेट में भूख का एहसास होने लगता है। और ब्रेन जब देखता है कि अब खाना पर्याप्त है अगले कुछ घंटों के लिए, तब ब्रेन अपने ग्रीन सिग्नल को ऑफ करके रेड सिग्नल यानी स्टॉप हार्मोन लेप्टिन को ऑन कर देता है। तब आपको एहसास होता है कि अब और खाने की इच्छा और आवश्यकता नहीं है। सुजुकी ब्रदर्स कुछ साइंटिस्ट से मिले और बोला, आप कुछ ऐसा कर दो कि जब हमारे रेस्टोरेंट में कस्टमर आए तब उनका ग्रीन सिग्नल हमेशा के लिए ऑन रहे और रेड सिग्नल हमेशा के लिए ऑफ, ताकि उनको खाने खाने के बाद भी भूख लगती रहे, जिससे कि कस्टमर और खाना ऑर्डर करें और खाते रहें। साइंटिस्ट ने सुजुकी ब्रदर्स के दरख्वास्त के बाद एक केमिकल का इजाद किया जिसका नाम है एम एस जी यानी कि मोनोसोडियम ग्लूटामेट, और सुजुकी ब्रदर्स को समझाया बस इसे खाने में मिला देना। एम एस जी की यह खासियत है कि जैसे ही खाने के माध्यम से आपके जीभ तक यह पहुंचता है तो जीभ से सीधे ब्रेन में ग्रीन सिग्नल यानी कि स्टार्ट हार्मोन को लगातार ऑन रहने पर मजबूर करता है और साथ ही रेड सिग्नल यानी स्टॉप हार्मोन को डिस्ट्रॉय करने लगता है। यानी जितना आप एम एस जी युक्त खाना खाएंगे उतना आपका ग्रीन सिग्नल ऑन रहेगा और रेड सिग्नल ऑफ, यानी कि खाने के बावजूद भी भूख लगती रहेगी।
लेकिन कुछ सालों के एम एस जी युक्त खाने के सेवन से रेड सिग्नल यानी स्टॉप हार्मोन की प्रक्रिया पूरी तरह से डैमेज हो जाती है और ऐसे बच्चे दिन भर खाना खाते ही रहते हैं और फिर भी भूख नहीं मिटती। लगभग जितने भी फास्ट फूड हैं जैसे chips, burger, pizza, French fries, इन सब में एम एस जी होता है। एम एस जी अगर आप मिट्टी में मिलाकर खाएं तो वह भी स्वादिष्ट लगेगा, क्योंकि यह है फॉल्स टेस्ट। अक्सर आपने ध्यान दिया होगा कि घर में मम्मी बोलती हैं कि आज घर में ही पिज़्ज़ा बनाऊंगी, लेकिन बच्चा घर का पिज़्ज़ा खाकर बोलता है मम्मी आपके पिज़्ज़ा में वो स्वाद नहीं है। ध्यान देने वाली बात यह है कि रेस्टोरेंट में पिज़्ज़ा जो आपको स्वादिष्ट लगता है उसकी वजह है एम एस जी। एम एस जी जीभ के माध्यम से सीधे ब्रेन में अटैक करता है और एम एस जी नोज के माध्यम से भी ब्रेन को हिट करता है। इसीलिए आपने गौर किया होगा जब आप मैकडोनल्ड के पास से गुजरते हैं तब एक पिकुलियर स्मेल आती है और आपको एहसास होता है कि भूख लगी है, कुछ खा लिया जाए। दरअसल यह एम एस जी का कमाल है। M S G leads to many kind of lifestyle diseases including diabetes, cardiovascular diseases, mental disorder, obesity etcetera. H F C S यानी कि हाई फ्रुक्टोज कॉर्न सिरप। अब एच एफ सी एस क्या है? अगर आप जानते हैं कि शराब क्या है और उसका दिमाग पे और बॉडी में क्या असर होता है, क्या डैमेज करता है, तो समझ लीजिए एच एफ सी एस भी उसी का एक दूसरा रूप है। एच एफ सी एस बनाने का प्रोसेस अल्कोहल के बनाने के प्रोसेस से मिलता जुलता है और बॉडी और दिमाग में प्रभाव भी शराब की तरह ही करता है। यह बहुत ही एडिक्टिव होता है, इसीलिए अधिकतर मल्टीनेशनल कंपनीज अपने फूड आइटम में एच एफ सी एस मिलाते हैं ताकि उस फूड आइटम को अगर एक बार आप खाएं तो आपको उसकी लत लग जाए। Fruit juices, jelly, pastries, chocolate, candy, health drinks, biscuits जैसे फूड आइटम में अक्सर एच एफ सी एस होता है। एक गहरी बात यह है कि जब बच्चा लगातार दो से चार साल तक फास्ट फूड का सेवन करता है तब बॉडी में कई प्रकार के मिनरल एंड विटामिन डेफिशिएंसी हो जाती है, जिसकी वजह से कई सारे सिम्टम्स आने लगते हैं, जैसे बार बार बीमार पड़ना, हमेशा थका सा रहना, ओवरवेट होना, नींद का ना आना या फिर बहुत ज़्यादा नींद आना, पढ़ाई में मन ना लगना etcetera. National Health Account says one in four families either sell assets or borrow money to pay for health care. अब सवाल यह कि इतना सारा पैसा जाता कहाँ पे है, इसको समझने के लिए आप जरा इस आंकड़े पे गौर करें। फॉर्च्यून मैगजीन्स के अनुसार world's number one fastest growing company that is health care. Four out of top ten fastest growing company again that is health care. Incidentally Hunza के अलावा दुनिया में छह और सिविलाइजेशन ऐसे हैं जहां आज भी बीमारी का कोई नामो निशान नहीं है और अक्सर लोग सौ वर्ष की आयु क्रॉस करते हैं। Some of the prominent similarities in all the seven healthiest civilization are, first, plant-based food consumption in raw and boiled form is about ninety to ninety-five percent. Second is sugar consumption nil, salt consumption almost nil, animal-based food consumption one to five percent, milk consumption very less, processed food consumption nil.
आप सब।